Hey everyone, how are you all? I hope all you good. आज हम शेयर करने वाले हैं न्यू रेसिपी जिसका नाम है उत्तपम। और यहाँ पर हमने एक कटोरी में दो चम्मच ऑयल लिया था, बस वही मैंने डाला है। उसको हम लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए गर्म होने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक मिर्च ले लेंगे और तीन प्याज कट कर लेंगे, थोड़ी सी हल्दी और धनिया, इतना सामान हम कट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर प्याज को गरम तेल में डाल देंगे। पहले हम इसमें थोड़ी सी जीरा और राई डाल देंगे, उसको एक सेकंड के लिए कम से कम से कम भुनने देंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर उसको थोड़ा सा चला करके और यहाँ पर प्याज डाल देंगे। प्याज हमने यहाँ पर दो से तीन कट किए थे और ये देखिए हमारा प्याज हल्का सा लाल लाल हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा और डीप फ्राई होने देंगे। होने के बाद आप यहाँ पर इसमें थोड़ी सी हल्दी, ये हमने थोड़ा सा रवा निकाला हुआ है, उसको अच्छे से हम छान लेंगे। तब तक पाँच मिनट के लिए हमारा प्याज डीप फ्राई हो रहा है। बस उसको हल्का सा चलाते रहें, नहीं तो नीचे लग सकता है। और प्याज क्या होता है ना, हल्का सा भी अगर जल गया तो थोड़ा सा उसका टेस्ट में प्रॉब्लम हो जाती है। यहाँ पर देखिए मैंने रवा को छान करके उसमें डाल दिया है। और बस अभी ये देखिए, अब इसमें से हल्की सी हम थोड़ा स्वाद मतलब टेस्ट लाने के लिए इसमें हल्की सी दो चम्मच चीनी डाल दें। ज़्यादा मत डालें, थोड़ा सा डालें जिससे कि बिल्कुल लाइट मीठापन आए। और ये देखिए हमारा रवा जो है हल्का सा उसको लाल कर लीजिए। बस यहाँ पर हमने रवे को छान करके उसमें डाल दिया है। अब उसमें हल्की सी धनिया डाल देंगे। मैंने यहाँ पर मिर्च नहीं डाली है क्योंकि मम्मी थोड़ा मिर्च कम खाती हैं, इसलिए यहाँ पर मैंने मिर्च कम डाली है। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और बस ये देखिए मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ थोड़ा सा, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें नमक। यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच लाइट थोड़ा सा नमक डाला है। और बस यहाँ पर आप हल्का सा चलाते रहें जिससे कि हमारा जो रवा है वो नीचे लग ना जाए। और आंच हमको बहुत स्लो रखनी है। ये यहाँ पर हमने पानी डाला है। पानी डाल करके पूरा चलाते रहें, इसलिए कि जो लम्स होते हैं ना, मतलब जो अगर सूखी आप पानी डालेंगे तो उसमें हल्का सा गोल गोल बन जाता है तो वो नहीं बनेगा, ये देखिए। और बस इसमें हल्का सा हम इसमें धनिया थोड़ा सा सजावट के लिए डाल देंगे। ये हमारा देखिए रवा बन करके रवा उत्पम तैयार है। और यहाँ पर देखिए मैंने डेकोरेट करने के लिए एक प्लेट में ले लिया है और मम्मी को देना है। बस मैं और माँ खाऊंगी। आइए आप लोग भी आइए, खाइए आकर के, टेस्ट करके बताइए कैसा है। और अपने अपने घरों में ज़रूर बनाइएगा। Thank you so much for watching.